ये कहानी है नीरज की जिसके पिता इस दुनिया में नहीं थे और नीरज पढ़ा लिखा भी नहीं था इसलिए वो एक धाबा चला कर अपनो और अपनी मा का गुजारा चला रहा था नीरज की मा लीला भी धाबा चलाने में उसकी मदद किया करती थी नीरज चूलहा जलाने को एक भी लकडी नहीं बची है, मैं खाना कैसे बनाऊं? परिशान मत हो मा, मैं अभी जंगल जाता हूँ, और धेर सारी लकडियां काट कर ले आता हूँ, फिर दोनों मिलकर फटाफट खाना बना लेंगे नीरज फॉरण अपनी कुलहाडी लेकर जंगल की तरफ चला गया, नीरज की ढाबे पर हर रोज गाउं के कई लोग खाना खाने आते थे, लेकिन फिर भी नीरज की कमाई बहुत ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि गाउं में कमाई से ज़्यादा लागत थी, यही वज़ा थी कि उसे चूलहा जलाने के लिए जंगल से लकडियां काट कर लानी पड़ती थी, अब हाँ, इस पेर पर काफी लकडी है, इसी से शुरू करता हूं, आह, मेरे पंक, कोई बचाओ, कोई है, कोई तो मेरी मदद कर दो, अरे, यह आवास तो किसी लड़की के लगती है, लगता है किसी मुसीबत में है, मुझे देखना चाहिए, नीरजोस आवास की तरफ गया, उसने देखा कि वहाँ पर एक परी जैसी दिखने वारी लड़की थी, जिसके पंक कांटों भरी जाडी में फंसे हुए थे, ये देखो, क्या शौक चड़ा था तुम्हें, ये परी वाले कप कांटों में फंसे होने की वज़ा से उनसे काफी खून बै रहा था, ठीक है, मैं समझ गया, मैं तुम्हारे पंकों को नहीं काटूंगा, पर देखो, मुझे तुम्हारी मदद तो करनी ही होगी, मेरा भरोसा करो, मैं सिर्फ जाडियों को काटने की कुशिश करता हूँ, ठीक है, उस परी ने नीरश पर भरोसा किया, और फिर नीरश ने बड़े ही ध्यान से उन सारी कटीली जाडियों को काट दिया, अब वो परी आजाद थी, लेकिन उसके पंक बुरी तरह से घायल थे, मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया, मेरा नाम नीलम है, और मैं परी लोग से यहाँ तुम्हारी दुनिया देखने आई थी, पर पता नहीं कैसे यहाँ फस गई, मेरा नाम नीरज है, तुमसे मिलकर अच्छा लगा, तो अब तुम अपने परी लोग वापस चली जाओगी ना, मैं चाहूं तो भी नहीं जा सकती, जब तक मेरे पंग बिलकुल ठीक नहीं हो जाते, मुझे यहाँ तुम्हारी दुनिया में ही रहना होगा, क्या तुम मुझे कोई सुरक्षित जगा बता सकते हो, जहां मैं रह सकूँ? तुम मेरे घर पर रह सकती हो, मेरे साथ मेरी मा भी रहती है, हम दोनों मिलकर अपने घर के बाहर ही एक धाबा चलाते हैं, बस मैं थोड़ी से लकडियां काट लो, फिर हम चलते हैं पर लकडियां तो तुम काट चुके हो, वो देखो, नीरश ने पीछे मुर कर देखा तो वहां लकडियों का एक मोटा गट्था रखा हुआ था, जिसे देखते ही नीरश समझ गया कि असल में ये नीलम का जादू ही था हम, तो तुम जादू भी कर सकती हो, पर एक बात बताओ, तुमने खुद को आजाद करने के लिए जादू का इस्तिमाल क्यों नहीं किया और अभी भी तुम अपने पंखो को जादू से ठीक क्यों नहीं कर लेती क्योंकि हम परियां सिर्फ दूसरों की मदद के लिए ही अपने जादू का इस्तेमाल कर सकती हैं, खोद के लिए नहीं अच्छा, चलो कोई बात नहीं, तुम मेरे साथ चलो, मुझे पूरा भरुसा है कि मेरी मा के पास तुम्हारे पंखों को जल्दी से जल्दी ठीक करने का कोई ना कोई नुस्खा जरूर होगा नीरज उस परी को लेकर अपने घर पहुँचा और फिर अपनी मा को उसके बारे में सब कुछ बताया तुम बिल्कुल चिंता मत करो बेटी, मैं अभी कुछ जड़ी बूटियों को मिला कर एक लेप बना देती हूँ उसके इस्तेमाल से तुम्हारे पंख कुछी दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे शुक्रिया मा जी, लीला के बनाए जड़ी बूटी के लेप सिख निलम के पंख बहुत तेजी से ठीक होने लगे लेकिन नीरज के हालात हर बीते दिन के साथ और भी खराब होते जा रहे थे इह कैसी दाल मखनी है भाई, मखन का तो नामों निशान भी नहीं है इसमें मखन कहां से डालो भाई साब, यहां गाउन में खाने का दाम बहुत कम है थोड़ा भी दाम बढ़ाओ, तो लोग खाने से ही मना कर देते है अब ये सब बहाने हैं, साफ बात है भई, खाने में स्वात तो माल मसाले से ही आता है, अगर वो ही नहीं डालोगे, तो फिर तुम्हारे ढावे पर आने का क्या फाइदा, साधी दाल तो घर में भी खाने को मिल जाती है नीरज मजबूर था, वो चाह कर भी अपनी लागत को नहीं बढ़ा सकता था, क्योंकि उसके लिए उसके पास पैसे ही नहीं थे अरे नीरज, क्या हुआ बेटा, क्या बोल रहा था वो आदमी बस मा, और क्या बोलेगा, दाल मखनी में मखन ढून रहा था, नहीं मिला तो नाराज हो गया, लगता है अब फिर कभी अपने धाबे पर खाने नहीं आएगा नहीं आता है, ना आए, भाड में जाए, तु अपना दिल छोटा मत कर बेटा, ये गाउं की लोग है ही ऐसे, हर कोई उधार खा कर जाता है, उपर से इने दाल में मखन भी चाहिए नहीं मा, लोग जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, पर हम ऐसे हाथ पर हाथ रख कर नहीं बैठ सकते, वरना हमारा धाबा बंद हो जाएगा नीरज की चेहरे पर हताशा और मायूसी साव दिख रही थी, साथ ही चिंता भी, उसकी मा लीला भी उदास होकर अपनी बहन से मिलने उसके घर चली गई, क्योंकि उसके पास भी समस्या का कोई समाधान नहीं था, लेकिन वहाँ कोई था जो सही मायने में नीरज और लीला की मेरी मदद की, तो मुझे तो इनकी मदद करनी ही होगी, नीलम परी के पंखब बिलकुल ठीक थे, वो परी लोग वापस जा सकती थी, लेकिन उससे पहले उसने नीरज की मदद करने का फैसला किया, हम, तो ये है वो दाल मकनी, ठीक है, तो ये गया इसमें धेर सारा मकन, हम, बस इतना काफी नहीं है, मुझे कुछ और भी करना चाहिए, नीलम परी ने उस दाल मकनी के बर्तन पर अपना जादू कर दिया, और फिर वहाँ से चुप चाप वापस अपने परी लोग चली गई, फिर कुछ देर बाद, अरे भाई, कोई है क्या यहाँ, खाना मिलेगा क्या, हाँ, हाँ, क्यों नहीं साप, आईए बैठिये, दाल मकनी और रोटी बिल्कुल तयार है, बस मैं अभी लेके आया, नीरच खाना लेने ढाबे के अंदर गया, उसने जैसे दाल निकालने के लिए भगोना खुला, तो दाल के उपर धेर सारे मकन को तैरता हुआ देखकर हैरान रह गया, यह इतना सारा मकन, लगता है माने डालाओगा, पर वो इतना सारा मकन लाई कहां से, चलो, बाद मा पू खेहरा खेल उठा, भई वा, भई वा, सच में मज़ा आ गया हुई, मैंने शहर से एक से एक होटल की दाल मकनी खाई है, पर इतना मकन तो कोई भी नहीं डालता भई, और तुम इतने कम दाम में इतना मकन डालो है, मानना पड़ेगा भी मानना पड़ेगा, और यह भी कहना कि तुम्हारी दाल मकनी का स्वाद भी बहुत बढ़िया है, शुक्रिया साब, मुझे खुशी है कि आपको मेरा खाना पसंद आया, यह बढ़िया है तो पसंद वा नहीं है, मैं ऐसा करता हूँ, तुम्हारे पास और ग्रहाग भेशता हूँ, मेरे साथ और भी लोग शहर स आये हैं, वो तालाप के पास जो फैक्टरी का काम चलना है न, हम सब उसी के सिलसले में यहाँ आये हैं, मुझे उम्मीद है कि तुम्हारी ये दाल मकनी सभी को पसंद आएगी हाँ, तुम तयार हो, मैं बस अभी भीजता हूँ नहीं, और हाँ, उनके आने से पहले जरा दा इतना केकर वो आदमी वहां से चला गया, जो कुछ हो रहा था, नीरच का उस पर विश्वास कर पाना बहुत मुश्किल था, लेकिन फिर भी उसने होश संभाला और फटाफट रसोई में जाकर काम में लग गया, ऐसा करता हूँ, फटाफट और रोटिया बना लेता हूँ, दाल तो शायद काफी होगी, नीरच ने ऐसा ही किया, कुछी देर में उसके धाबे के बाहर ग्रहकों की भीर जमा हो गई, नीरच ने फटाफट सभी को दाल मकनी के साथ गर्मा गर्म रोटिया परोसी, और सभी ने बड़े ही चाव से खाना खाया, सारा दिन यही सब चलता रहा, बावजूद इसके कि नीरच ने डाल मकनी का दाम पहले से जादा कर दिया था, लोगों ने भर पेट खाया और उसका दाम भी चुकाया, फिर शाम के वक्त लीला जब वापस आई तो धाबे का हाल देख कर चौक गई, अरे नीरच इतने सारे बरतन और मैंने बाहर द देखा, तुने डाल मकनी का दाम बढ़ा दिया है, नीरच लीला को सारी बात बताता है, ये तो बड़े कमाल की बात है, पर बेटा डाल मकनी में मक्षन मैंने तो नहीं डाला, तो फिर वो आया कहा से, ये बात तो मुझे भी परिशान कर रही मा, खेर, ये सब बाद में खोल कर देखता हूं मा, आज बहुत ग्रहक थे, तो शायद ही डाल बची हो, नीरच ने डाल का भगोना खोल कर देखा तो एक बार फिर हैरान रह गया, क्योंकि डाल का भगोना डाल से पूरी तरह से भरा हुआ था, मा ये ये तो पूरा भरा हुआ है, पर ऐसा कैसे हो सकता हैं, ये तो चमतकार है बेटा, अब जब चल्दी से जाकर नीलम को बुलाला, मैं गरम रोटियां बना रही हूं, तुम दोनों साथ बैट कर खा लेना नीरज को बात कुछ-कुछ तो समझ आ रही थी, लेकिन जब नीलम परी उसके कमरे में नहीं मिली, तो उसे पूरा यकीन हो गया, कि उसकी सीधी साधी डाल मखनी को जादूई डाल मखनी बनाने वाली और कोई नहीं, बलकि नीलम ही थी, जो अब वापस परी लोग जा चु अब ना तो नीरज को डाल मखनी बनाने के लिए कभी कोई लागत लगानी थी, और ना ही हर रोज उसे खुद पकाना था, क्योंकि नीलम परी के जादू के असर से डाल मखनी का वो भगोना कभी खाली ही नहीं हुआ, उस जादूई डाल मखनी से नीरज ने ना सिर्फ अच को ही देखा करती थी